नमस्कार दोस्तों, welcome to dseducation। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल dseducation में। मैं हूं दिनेश साहू और दोस्तों हम अध्ययन कर रहे हैं एमपीजीके का या फिर मध्य प्रदेश के सामान्य अध्ययन का। तो दोस्तों आज हम एमपीजीके की सीरीज़ में हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश के वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में या फिर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होती है, ठीक है, उनके बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो इससे पहले हमने दोस्तों जो मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क हैं या फिर राष्ट्रीय उद्यान है उनका हमने डिटेल में अध्ययन किया था, ठीक है। तो यदि आपने प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो आप वो देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि वन्य जीव अभ्यारण्य आखिर होते क्या हैं, ठीक है। इसकी चर्चा हमने पहले कर ली थी जब मैंने आपको राष्ट्रीय उद्यान पढ़ाया था, तभी मैंने दोनों की डेफिनेशन आपको कंपेयर करके बताई थी, है ना। लेकिन एक बार हम फिर से देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों वन्य जीव अभ्यारण्य जो होते हैं इनका संरक्षण और संवर्धन जो होता है वो राज्य सरकार करती है, ठीक है। इसके अलावा जो वन्यजीव अभ्यारण्य होते हैं इसमें विशेष प्रजाति को संरक्षण दिया जाता है, विशेष विशेष जीव को, ठीक है, या फिर प्रजाति को संरक्षण दिया जाता है। जैसे सोन अभ्यारण्य में घड़ियालों को दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा सरदारपुर में दूधराज और खरमोर पक्षी को दिया गया है, ठीक है। तो विशेष प्रजाति को यहाँ पर संरक्षण दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो वन्यजीव अभ्यारण्य होते हैं या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होती है, यहाँ पे सरकार की परमिशन से आप वहाँ पर पशुओं को चरा सकते हैं, ठीक है। आप परमिशन लेकर वहाँ किसी आदिवासी क्षेत्र में रह सकते हैं, ठीक है। आप पगडंडी के थ्रू एक स्थान से दूसरे स्थान जंगल के थ्रू जा सकते हैं, रास्ता बना सकते हैं, ठीक है, लकड़ी वगैरह बीन सकते हैं, ठीक है। वहीं हमने देखा था राष्ट्रीय उद्यान में आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ के नियम बहुत ज़्यादा कठोर होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप सर, सरकार की परमिशन से, ठीक है, ये सभी कार्यकलाप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये डेफिनेशन हो गई और मैंने आप मेरा पहला लेक्चर देख सकते हैं राष्ट्रीय उद्यान वाला, तो उसमें आपको और क्लियर हो जाएगा। तो बात करते हैं दोस्तों मध्य प्रदेश में कितने वन्यजीव अभ्यारण्य हैं या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, ठीक है। तो देखिए आप मध्य प्रदेश की यदि बुक पढ़ेंगे तो आपको कहीं इकतीस मिलेगा, ठीक है, कहीं बत्तीस मिलेगा, कहीं तीस मिलेगा, अलग अलग डाटा मिलते हैं, ठीक है। तो आप कंफ्यूज नहीं होना है। जहाँ तक मैंने सर्च किया है, ठीक है, और बिल्कुल सही सर्च है ये, मध्य प्रदेश में दोस्तों छब्बीस प्लस चार, ठीक है, मतलब तीस, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है या फिर अभ्यारण्य, जिसमें से 26 ऑलरेडी बन चुके हैं और जो चार अभ्यारण्य है, ठीक है, ये प्रस्तावित हैं या फिर इनका कार्य चल रहा है, ठीक है। तो आपको ऐसे याद रखना है 26 प्लस चार, ठीक है, 26 तो बन चुके हैं और चार प्रस्तावित हैं या फिर इनका काम चल रहा है, ठीक है। तो ये 30 जो अभ्यारण्य हैं इनके बारे में हम डिटेल में चर्चा, मतलब इनकी हम चर्चा करेंगे कि ये कहाँ पर है, ठीक है, और इनसे कहाँ से क्वेश्चन आते हैं दोस्तों ये भी हम चर्चा करेंगे और उस हिसाब से हम यहाँ पर पढ़ेंगे, है ना। <clears throat> तो दोस्तों सबसे पहला जो अभ्यारण्य या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो है नौरादेही, है ना, नौरादेही। तो ये कहाँ पर है? सागर में है, ठीक है। कब स्थापित ना हुई थी इसकी? तो 1975 में यह स्थापित हुआ था, ठीक है। इसके अलावा इसका सबसे बड़ा है तो इसका एरिया भी याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसका एरिया है ग्यारह सौ संतानवे किलोमीटर, लगभग 1200 वर्ग किलोमीटर, 1200 वर्ग किलोमीटर में अप्रॉक्स में, है ना, ग्यारह सौ संतानवे में है तो 1200 वर्ग किलोमीटर इसका लगभग क्षेत्रफल है। और ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है। तो देखिए हमें हर नेशनल जितने भी वन्यजीव अभ्यारण्य मैंने आपको बताया तीस हमें पढ़ना है, ठीक है। तो हमें सिर्फ तीसों में से कुछ जो मेन मेन है तीन चार पाँच हैं, ठीक है, उनका हमें स्थापना वर्ष याद रखना है, ठीक है, कहाँ है वो तो सभी का याद रखना है। इसके अलावा वो कब स्थापित हुआ था, ठीक है, और इस, उसका एरिया। बाकी दोस्तों और भी जो लगभग <clears throat> हम बोले बात करें पच्चीस अभ्यारण्य है, ठीक है, तो सभी का हमें एरिया याद नहीं रखना है, ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई थी ये याद नहीं रखना है, ठीक है, क्योंकि आप याद नहीं रख सकते तीस नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी और उसका एरिया कितना है ना। तो हमें वही पढ़ना है जो एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हो गया नौरादेही, ठीक है, सबसे बड़ा अभ्यारण्य है मध्य प्रदेश का, ग्यारह सौ संतानवे इसका एरिया। इसके अलावा कुछ पॉइंट और हैं इसमें। इसमें दोस्तों जो कान्हा किसली नेशनल पार्क है ना, कान्हा किसली नेशनल पार्क है, यहाँ से दोस्तों बाघ को लाने की, ठीक है, परियोजना प्रस्तावित है, ठीक है। जो नौरादेही अभ्यारण्य है यहाँ पर कान्हा किसली नेशनल पार्क से बाघों को लाने की, ठीक है, जो योजना है वो प्रस्तावित है। इसके अलावा अफ्रीकन चीते को भी यहाँ पर लाने की परियोजना है, ठीक है। तो ये दो पॉइंट आपको याद रखना है। इसके अलावा राला मंडल, ठीक है, दूसरा नेशनल पार्क है राला मंडल, ठीक है, जो इंदौर के अंतर्गत है, ठीक है। स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है। अब ये दोस्तों सबसे छोटा, ठीक है, सबसे छोटा, यहाँ पे मैंने पॉइंट लिखा हुआ, इसका एरिया है दो दशमलव तीन चार वर्ग किलोमीटर, ठीक है। सबसे छोटा नेशनल पार्क है, सबसे बड़ा है नौरादेही और सबसे छोटा है राला मंडल। तो यदि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं सबसे ज़्यादा, तो यहीं से क्वेश्चन बनते हैं कि सबसे बड़ा कौन सा और सबसे छोटा कौन सा है। तो सबसे बड़ा नौरादेही जो कि सागर में और सबसे छोटा राला मंडल जो कि इंदौर में है, ठीक है। इसका एरिया भी आपको याद रखना है दो दशमलव तीन चार वर्ग किलोमीटर। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक लोमड़ी संरक्षण केंद्र भी है, ठीक है। भारत का प्रथम लोमड़ी संरक्षण केंद्र कहाँ पर है? राला मंडल में। इसके अलावा यहाँ पर तितली पार्क भी है, है ना। तितली पार्क मतलब एक शेड बना करके तितलियों के लिए एक शेड बनाया गया है जहाँ पर विभिन्न प्रकार के फूलों की प्रजाति रहेंगी, जिससे तितलियाँ उनका रस वगैरह निकालेंगी, ठीक है। तो उनके इस एक प्रकार से संरक्षण के लिए वहाँ पर तितली पार्क बनाया गया है, ठीक है। तीसरा है दोस्तों राता पानी, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ पर है? रायसेन में, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है।
अब मैंने आपको बताया था जब मैंने आपको नेशनल पार्क और टाइगर प्रोजेक्ट पढ़ाए थे, ठीक है, तो मैंने आपको बताया था सिक्स प्लस वन, ठीक है, मध्य प्रदेश में छः प्लस वन टाइगर प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जिसमें से छः नेशनल पार्क हैं और एक वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। तो वही एक जो वन्यजीव अभ्यारण्य है वो कौन सा है, रातापानी है ना। तो इसमें क्या चल रहा है, टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है, एकमात्र अभ्यारण्य है जिसमें टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है 2010 से, ठीक है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट रखना है, कब से यहाँ पर टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। इसके अलावा कहाँ पर, रायसेन में। इसके अलावा यहाँ पर तितली पार्क भी है, ठीक है। तो फर्स्ट तितली पार्क मध्य प्रदेश का किस अभ्यारण्य में था, रातापानी में, और सेकंड कहाँ पर था, राला मंडल में, ठीक है। तो ये भी आपको पॉइंट याद रखना है। इसके अलावा आगे चलते हैं, ठीक है। अब देखिए चौथा है, ये तीनों हम साथ में आपको साथ में बता देता हूँ, सोन, कैन, चंबल, ताकि आप आसानी से याद कर सकें, इसलिए मैंने इनको साथ में रखा है। सोन अभ्यारण्य, ठीक है, कैन अभ्यारण्य और चंबल, ठीक है। इनको सोन घड़ियाल अभ्यारण्य भी बोलते हैं, कैन घड़ियाल अभ्यारण्य भी बोलते हैं और चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि यहाँ पर <clears throat> घड़ियालों का संरक्षण किया जाता है। मैंने आपको बताया था वन्यजीव अभ्यारण्य की डेफिनेशन में, ठीक है, कि ये आरक्षित क्षेत्र होता है और यहाँ विशेष प्रजाति को संरक्षित दिया जाता है, किसी विशेष प्रजाति को संरक्षित किया जाता है, ठीक है। तो इन तीनों अभ्यारण्य में घड़ियालों का संरक्षण किया गया है, ठीक है। तो याद रखना है सोन, कैन, चंबल। बहुत ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि घड़ियालों का संरक्षण किस नेशनल पार्क में किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन में कुछ भी दे देगा आपको, तो ये तीनों आपको याद रखना है, ठीक है। तो सोन कहाँ पर है, सीधी और शहडोल में, है ना। कैन अभ्यारण्य कहाँ है, पन्ना और छतरपुर में, और चंबल कहाँ है, मुरैना और भिंड में। तो ये आपको जगह भी आराम से याद हो जाएगी, ठीक है। जैसे सोन नदी है तो वहीं से निकलती है, केन नदी है तो यहीं से निकलती है, इस अभ्यारण्य से भी होकर गुजरती है, और चंबल नदी है तो यहाँ से गुजरती है, ठीक है। तो आपको आसानी से याद हो जाएगा ये एरिया भी, है ना। इसके बाद आगे चलते हैं, सरदारपुर और सेलेना, ये भी हमें साथ में पढ़ना है, ठीक है। ये जो दो अभ्यारण्य है सरदारपुर और सेलेना, है ना, ये कहाँ पर है दोस्तों? सरदारपुर है धार में और सेलेना है रतलाम में, ठीक है। अब ये दोनों जो अभ्यारण्य है ये भी खरमोर पक्षी के लिए, ठीक है, खरमोर एक पक्षी है जो उसके लिए संरक्षित हैं, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन बनता है कि खरमोर पक्षी के लिए कौन से अभ्यारण्य संरक्षित हैं, फिर सरदारपुर जो अभ्यारण्य है वो किसके लिए संरक्षित है, ठीक है। तो दोनों जो अभ्यारण्य है वो खरमोर पक्षी के लिए संरक्षित है। अब एक पॉइंट और याद रखना, जो सरदारपुर अभ्यारण्य है ये खरमोर पक्षी के लिए भी है, और दूधराज या फिर साहे बुलबुल, ठीक है, पैराडाइज फ्लाई कैचर जो हमारे मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है, ठीक है, तो दूधराज का भी यहाँ पर संरक्षण किया गया है, ठीक है। तो उसको खरमोर के साथ साथ दूधराज का भी यहाँ पर संरक्षण किया गया है। अगला है घाटीगांव और करेरा, ठीक है। अब इनको भी हमें साथ में पढ़ना है, घाटीगांव और करेरा को, ठीक है, क्योंकि ये सोन चिड़िया है ना के लिए संरक्षित हैं। तो घाटीगांव ग्वालियर में है और करेरा कहाँ पर है, शिवपुरी में, ठीक है। तो सोन चिड़िया के लिए दोनों ही संरक्षित हैं, तो भी आपको याद रखना है। <coughs> इसके बाद आगे चलते हैं, ग्यारहवें नंबर का है कामधेनु गौ अभ्यारण्य है ना, और गंगऊ अभ्यारण्य, ठीक है। तो कामधेनु जो सॉरी पहले हम कामधेनु देख लेते हैं। कामधेनु गौ अभ्यारण्य ये कहाँ पर है? आगर मालवा, ठीक है। कामधेनु गौ अभ्यारण्य आगर मामला में है, आगर मालवा में है। और ये किसके लिए संरक्षित है? जो पालतू गाय होती हैं, ठीक है, पालतू गाय, ठीक है। तो गायों का एकमात्र जो अभ्यारण्य है वो कामधेनु गौ अभ्यारण्य है, ठीक है। कहाँ है? आगर मालवा में है, ठीक है। इसके बाद आगे है गंगऊ। गंगऊ कहाँ पर है? पन्ना में, ठीक है, जो कि जंगली भैंस के लिए संरक्षित है, ठीक है। तो ये तेरह होगा। इसके बाद आगे और चलते हैं हम, ठीक है। तो देखिए ये जो संरक्षित है विशेष तौर पर अभ्यारण्य किसी न किसी जीव के लिए, तो वो मैंने आपको पहले बता दिए। यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। हर एक अभ्यारण्य जो मैंने बताया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये किसी न किसी जानवर या जंतु के लिए संरक्षित हैं, ठीक है। यहाँ से विशेष तौर पर क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं हम दोस्तों। इसके बाद दोस्तों फिर और आगे हैं जो, ठीक है। तो अगला है खिवनी, ठीक है, खिवनी अभ्यारण्य जो है वो है देवास में, ठीक है। देखिए मैंने आपको पहले ही बता दिया, जो मैंने आपको पहले नेशनल वन्यजीव अभ्यारण्य फिर Wildlife Sanctuary बताई है, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वहाँ पर किन जीवों का संरक्षण किया है वो भी मैंने आपको बता दिया। अब ये वाले जितने भी अभ्यारण्य है, ठीक, यहाँ से यदि क्वेश्चन आएगा तो पर्टिकुलर बस ये पूछेगा कि खिवनी अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो देवास में है। पचमढ़ी कहाँ है, होशंगाबाद में है। कालीभीत कहाँ है, बैतूल में है, ठीक है। तो सीधे सीधे क्वेश्चन पूछेगा और यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर बस आपको जगह याद कर रखनी है, ना इसका क्षेत्रफल याद रखना है, ना इसका स्थापना वर्ष याद रखना है, क्योंकि देखिए आप सबका क्षेत्रफल याद नहीं रख सकते, ठीक है, सबका स्थापना वर्ष याद नहीं रख सकते। तो इंपॉर्टेंट है जो जैसे सबसे बड़ा है, जैसे मैंने आपको बताया नौरादेही हो गया, राला मंडल हो गया, ठीक है, एक टाइगर रिजर्व है राता पानी, तो ऐसे के आपको स्थापना वर्ष भी याद रखना है और एरिया वगैरह भी याद रखना है, ठीक है। तो पचमढ़ी कहाँ पर है? होशंगाबाद में, ठीक है, नाम भी आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। अगला है गांधी सागर, मंदसौर में है, ठीक है, डैम भी है गांधी सागर के नाम से, तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। संजय डुबरी सीधी में है, ये भी आपको याद हो जाएगा। एक हमने वो भी पढ़ा था, संजय नेशनल पार्क भी पढ़ा था, ठीक है। इसके अलावा आगे है सिंधौरी, रायसेन में है, ठीक है, सिंधौरी अभ्यारण्य। इसके अलावा उन्नीसवां मोगली पेंच, ये भी आसानी से याद हो जाएगा, शिवनी में है, ठीक है, क्योंकि पेंच जो हमने नेशनल पार्क पढ़ा था वो भी वहीं पर है, मोगली भी नाम है इसमें, ठीक है। अगला है बगदरा सीधी, ठीक है। इसके अलावा फैन मिनिकोर, फैन मिनिकोर जो अभ्यारण्य है, ठीक है, वो कहाँ पर है? मंडला में है। इसके अलावा पनपथा, पनपथा उमरिया में है, ठीक है, पनपथा अभ्यारण्य या फिर Wildlife Sanctuary. इसके अलावा अगला है ओरछा, तो ये भी आपको आसानी से याद हो जाएगा। ओरछा कहाँ पर है? टीकमगढ़ के अंतर्गत, तो ओरछा जो Wildlife Sanctuary है वो भी टीकमगढ़ में है। वीरांगना दुर्गावती, ठीक है, ये दमोह में ही, जो कि मेरा जिला है दमोह, ठीक है, तो वीरांगना दुर्गावती दमोह में, कहीं कहीं जबलपुर लिखा मिलता है तो जबलपुर नहीं है, दमोह ही सही है, है ना।
इसके अलावा अगला है पच्चीसवां कालीभीत जो कि बैतूल में है, ठीक है, और अगला है नरसिंहगढ़ जो कि राजगढ़ में है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया था छब्बीस ये हो गए, ठीक है, प्लस चार प्रस्तावित हैं। एक है मानधाता, ठीक है, ये कहाँ पर है? खंडवा है, मानधाता खंडवा, यहाँ पर मैंने जगह नहीं लिखी, ठीक है। सुरमेनिया, ठीक है, ये कहाँ पर है? ये भी खंडवा में है, मानधाता और सुरमेनिया दोनों खंडा खंडवा में है, ठीक है। कट्ठीवाड़ा कहाँ पर है? अलीराजपुर, ठीक है, अलीराजपुर। और जो मयूर है वो कहाँ पर है? झाबुआ, ठीक है। तो ये चार जो हैं दोस्तों वन्यजीव अभ्यारण्य ये प्रस्तावित हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए ये चार प्रस्तावित हैं ना, आगे हम बात करते हैं, आगे आपको मैं बता दूं कि देखिए तीस कहीं आपको इकतीस भी लिखा मिलेगा, कहीं आपको बत्तीस भी मिलेगा, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। इससे बाहर कोई नेशनल पार्क अभ्यारण्य है ही नहीं, इतने ही हैं और ये चार प्रस्तावित हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। यदि आपको आज का लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। इसके अलावा हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें।